मौर्य की अगर बात आए तो वहाँ पे चाणक्य का नाम नहीं आए, ऐसा तो होगा ही नहीं। चाणक्य थे जिनके असिस्टेंस से चंद्रगुप्त मौर्य ने एक किंगडम जो है उसको बनाया था और उसको कहा गया मौर्य डायनेस्टी। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद एक और ग्रेट रूलर यहाँ पे देखने मिले थे, इनके बाद तो एक और आए, बट इनके तीसरे रूलर जो थे वो थे अशोका, जो भी बहुत ग्रेट माने जाते हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक जाने माने ये रूलर्स थे Mauryan Art, मौर्यन साम्राज्य के, mauryan empire के। So will start with another topic that is Mauryan art and architecture. So चलिए Mauryan Art और Architecture को पढ़ने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि Mauryan Art जो है ना, ये दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। दो पार्ट में जो इसको डिवाइड किया जाता है वो एक आता है Court Art और दूसरा आता है Popular Art. Court Art की बात करें हम तो Court Art में आपको Palaces देखने मिलते हैं, Pillars देखने मिलते हैं और Stupas देखने मिलते हैं। कुछ चीज़ें हैं अच्छे से याद रखिएगा जो मैं आपको बताता हूँ। Mauryan Art, Court Art और Popular Art. Court Art यानी Palaces से जुड़े हुए, Palaces से यानी किंग से जुड़े हुए, रॉयल लोगों से जुड़े हुए, और Popular Art यानी हम लोगों से जुड़े हुए। ऐसे दो पार्ट में Mauryan Art को स्टडी किया जाता है। अब Mauryan Art की शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले आपको दूसरी बात ये बता दूं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्यन किंगडम को बनाया, उसके बाद बिंदुसार आए, उसके बाद अशोक आए, ये सब लोग आने लगे। अब इन तीनों ने का, काफ़ी सारी चीज़ें बनाई। Court Art में हमें देखना है Palaces कैसे थे, Pillars कैसे थे और इनके स्तूप कैसे थे। वैसे ही हमें Popular Art में देखना है Caves कैसे थी, Sculpture कैसे थे और Pottery क्या थी। तो चलिए एक एक करके शुरुआत करते हैं Court Art से। Court Art में अगर हम आते हैं तो हमें सबसे पहले देखने मिलते हैं Palaces. Palaces बट कैसा है, जैसे मैंने बताया ना, इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो बिल्डिंग्स है वो भी आज आपको देखने नहीं मिल रही है क्योंकि बहुत पुरानी है। वैसे ही मौर्यन किंगडम भी बहुत पुराना है, ये इनके भी Palaces आपको क्लियरली देखने तो मिलेंगे नहीं, बट देखिए यहाँ पे इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि पैलेस आज किस हालत में हमें देखने मिलते हैं। इनका जो कैपिटल था मौर्यन रूलर्स का वो पाटलिपुत्र में था। पाटलिपुत्र यानी पटना, बिहार, ये वाला पोर्शन आ जाता है। Palaces इनके कुम्रहार में भी देखने मिले हैं। अब कुम्रहार में देखने मिले हैं, पाटलिपुत्र में देखने मिले हैं मौर्यन किंगडम के। तो हम सबसे पहले ये देखेंगे कि यहाँ वुड जो था इसका यूज बहुत करते थे। अब देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन में यूज किया गया है बर्न्ट ब्रिक्स का और यहाँ पे यूज किया गया है वुड का। ये चेंज हमें आर्किटेक्चर में देखने मिलता है। सबसे पहला चेंज हमारे आर्किटेक्चर में जो इंडस वैली और आपको देखने मिलेगा मौर्यन में। सेकंड आपको ये चीज़ पता चलती है मौर्यन में कि हाई सेंट्रल पिलर देखने मिलते हैं, यानी यहाँ पे Pillars के सेंटर के पिलर पे पूरा स्ट्रक्चर खड़ा है, वैसा हमें यहाँ पे बिल्डिंग्स देखने मिलती है। और इनके जो भी Palaces है वो थ्री स्टोरीड है। थ्री स्टोरीड यानी थ्री तीन फ्लोर के रहा करते थे। ये इनके कंस्ट्रक्शन के जो रिमेंट्स बचे इनसे पता चलता है। अब पूरा का पूरा पैलेस तो नहीं बचा है, बट जितना बचा उससे हम ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं, हम ये गेस कर रहे हैं कि यहाँ पे थ्री स्टोरी हुआ करता था। और आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पे कार्विंग्स भी थी और स्कल्पचर्स भी थे। कार्विंग्स बहुत सारी वो लोग यानी काफ़ी अच्छी कार्विंग्स करते थे और मूर्तियाँ स्कल्पचर्स लगा के उसको डेकोरेट करते थे।
सो, इस तरह के पैलेस रहते थे जो मौर्य लोग थे इनके। सो, पहली चीज जो है पैलेस, ये बहुत ही नॉर्मल है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ याद रखने जैसा नहीं है। मेन जो आपको याद रखने वो है Pillars और स्तूप। तो चलिए पिलर को याद रखते हैं किस तरह से, और पिलर का स्ट्रक्चर आपको बनाते आना चाहिए। कल जाके कोई भी क्वेश्चन आया मेंस में कि पिलर का ये बना के दिखाओ पिलर के ऊपर, तो आपको साइड में छोटा सा स्ट्रक्चर बनाना है। बहुत ज़्यादा ये नहीं, बट आप नॉर्मल सा इस तरह से बना सकते हैं। ऐसा आपने बना लिया, उसके अलावा आपने एक ये बना के यहाँ पे ये ऐसा कुछ दिखा दिया और कहा ये कोई जानवर है। आप कैसा भी स्ट्रक्चर बना सकते हो ना, लाइक that. सिर्फ आपको क्या करना है, लेबलिंग अच्छे से करना है। सो चलिए देखते हैं पिलर कैसे होते हैं। पिलर की अगर बात करें तो एक चीज याद रखना, पिलर सबसे ज्यादा अशोक ने बनाए। जब भी आप कहीं जाके जीत जाते थे तो वहां पे वो पिलर खड़ा कर देते थे। फॉर एग्जाम्पल ए नाम की जगह, इसको मैंने कॉन्कर कर लिया तो यहाँ पे एक पिलर अब खड़ा कर दूंगा टू कॉमेमोरेट द विक्ट्री कि मैं जीत गया हूं, या फिर ये मेरी जगह है, that is symbol of state. इसके लिए Pillars बनाया करते थे। और दूसरी बात ये थी पिलर बनाने के पीछे कि अपना सेरमन, अपने उपदेश, वो लोगों को क्या बताना चाहते वो इस पिलर के पिलर पे लिख के थे, लिख के बताने की कोशिश करते थे। जैसा उनका जो भी किंगडम है वहां पे पिलर बना, इस पिलर पे कुछ चीजें लिखी होती थी जो पढ़ के आप समझ सकते हो कि वो किंगडम में क्या-क्या रूल्स है, क्या-क्या रेगुलेशंस है, हमारे क्या-क्या टीचिंग्स है, क्या-क्या फॉलो करते हैं हम, that is जितनी भी सेरमन है वो सब डिलीवर किए जाते थे इसके थ्रू, प्रपोगेट किए जाते थे इन Pillars के थ्रू। ये बनते किस चीज से थे Pillars? Pillars बनते थे चूनर सैंडस्टोन से, और इसके चार पार्ट होते थे। एक होता था शाफ्ट, दूसरा होता था कैपिटल, तीसरा होता था एबेकस और चौथा होता था एनिमल। अब ये चीज अच्छे से याद रखना, चार पार्ट। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि जो शाफ्ट है वो मोनोलिथ रहता है। मोनोलिथ यानी एक ही स्टोन रहता है जिससे बनता है। ऐसा मत समझिएगा कि एक अलग-अलग स्टोन लाके इनको जोड़ दिया है, एक स्टोन रखा है और उस पर खड़ा कर दिया है। अब शाफ्ट जो है ये रहेगा और ये सिंगल पीस ऑफ स्टोन से बनता है। सिंगल यानी मोनो और लिथ यानी स्टोन। अब यहाँ पे सिंगल स्टोन से बना है इसलिए इसको मोनोलिथ कहा जाता है, और इसके ऊपर रखा जाता है कैपिटल। ऐसा होता है कैपिटल। अब कैपिटल जो होगा, ये कैपिटल हम कहेंगे कि बेल शेप्ड होता है या लोटस शेप्ड होता है। ये देखिए, आप इस कैपिटल को देखोगे, ये है कैपिटल, तो ये कैपिटल आपको दिख रहा है जैसे कि ये बेल है, या, या फिर हम कह सकते हैं कि ये कोई लोटस है जिसको उल्टा रखा गया। देखिए इस तरह से कैपिटल होता है। कैपिटल के ऊपर होता है एबेकस, ये होता है एबेकस। एबेकस यहाँ पे आपको रेक्टेंगुलर देखने मिल रहा है, एबेकस कभी-कभी सर्कुलर भी होता है, सर्कुलर, और इसके ऊपर रखा जाता है एक एनिमल। ऐसा होता है ये पूरा पिलर का स्ट्रक्चर। सो एक बार मैं यहाँ पे बनाने की कोशिश करता हूँ, अगर एग्जाम में आता तो आप साइड में नीट एंड लेवल डायग्राम में बना सकते हैं, साइड में, हाँ, पूरी इंफॉर्मेशन देके। उसके बाद इस तरह से आप बना सकते हैं इस पे, जो भी आप कहेंगे जिसको हम कहते हैं कैपिटल। कैपिटल के ऊपर आप एबेकस बनाएंगे जो कि आप सर्कुलर या फिर रेक्टेंगुलर दिखाएंगे, और इसके ऊपर आप एक एनिमल दिखाएंगे। आपने यहाँ कुछ नहीं बनाते हुए कैसा भी बना दिया तो भी चलता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप परफेक्ट बनाओ ऊपर का, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता है। आपको सिर्फ लेबलिंग करना है। एनिमल यहाँ पे मैं आ गया तो यहाँ लिख दिया मैंने एबेकस, यहाँ पे मैंने लिख दिया वो होगा कैपिटल, और नीचे मैंने लिख दिया वो होगा शाफ्ट। बात खत्म। और बनता किस चीज़ से? चूनर सैंडस्टोन। सो इस तरह से अब कहाँ कहाँ Pillars एग्जाम्पल जो है मेन मेन वो है लौरिया नंदगढ़ नंदगढ़ नंदनगढ़ पिलर है जो कि चंपारण बिहार में, सारनाथ पिलर है जो कि वाराणसी में है। ये Pillars बहुत फेमस Pillars है। इसके अलावा बहुत सारे Pillars अशोक ने बनाए हैं, बट मोस्ट फेमस Pillars ये दोनों देखने मिलते हैं। क्या कोई बता सकता है सारनाथ के पिलर का महत्व क्या है? यस यस, धर्मचक्र परिवर्तन और वेरी गुड, धर्मचक्र प्रवर्तन जो था पहला सेरमन गौतम बुद्ध ने डिलीवर किया था सारनाथ। यस वेरी गुड। और आज वो क्या इंपॉर्टेंस रखता है हमारे लिए सारनाथ का पिलर? यस, कोई बताना चाहे तो जल्दी यानी बता कोशिश कीजिए, फिर भी क्या महत्व रखता है। सो, आज वो हमारा नेशनल क्या है? Yes yes very good, yes very good, national emblem of India है, इसीलिए उसको पढ़ना होता है। सो, चलिए क्विकली हम सारनाथ के पिलर को देख लेते हैं। सारनाथ का पिलर जो है ये वाराणसी में आप देखते हैं ऐसा, ये ये जो एम्बलेम है आपको काफी सारे चीजों में, कॉइन्स में इवन देखने मिलता है, आपको रुपी के नोट्स में देखने मिलता है। तो ये है नेशनल एम्बलेम ऑफ इंडिया जिसको सारनाथ पिलर कहा गया। अब सारनाथ पिलर की अगर कोशिश करें इसको जानने की तो सबसे नीचे जो है ये शाफ्ट है, जैसे कि आपको अभी मैंने बताया। ऊपर अगर हम आते हैं तो ये बन जाता है कैपिटल। उसके ऊपर यहाँ पे अगर आप आते हैं, ये देखिए सर्कुलर है, मैंने बताया था सर्कुलर रेक्टेंगुलर हो सकता है, ये होता है एबेकस। और यहाँ पे अगर आते हैं तो ये होता है एनिमल। इस तरह से ये देखिए आपको हर पिलर में ऐसे स्ट्रक्चर्स देखने मिलते हैं। अब अगर देखा गया सो आपको ये बता दूं कि चार एनिमल्स इसके जो हम कहेंगे कि एबेकस में आपको चार एनिमल देखने मिलते हैं। चार एनिमल जो है वो चार डायरेक्शन में होते हैं। एक होता है हॉर्स जो कि वेस्ट में है, एक एक होगा हॉर्स जो कि वेस्ट में रहेगा, एक होगा एलिफेंट जो कि ईस्ट में रहेगा, एक होगा बुल जो कि साउथ में रहेगा, और एक होगा लायन जो कि नॉर्थ में रहेगा। ऐसे चार एनिमल से घुरा हुआ ये एबेकस है। अब ये सब अगर बात करें तो यहाँ ये बनाया क्यों गया था अशोक के द्वारा इतना अच्छे से, क्योंकि गौतम बुद्ध जो थे उन्होंने अपना पहला सेरमन जो था ये डिलीवर किया था सारनाथ में। इसी को धम्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। यानी गौतम बुद्ध ने जो व्हील ऑफ लॉ है उसको टर्न कर दिया था, उसको घुमा दिया था और अपना खुद का एक रिलीजन, अपने खुद के कुछ प्रिंसिपल्स, अपने खुद के कुछ टीचिंग्स रखी थी। इसको धम्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। और ये गौ और गौतम बुद्ध ने ये डिलीवर किया था सेरमन, ये सब बताया था अपने शिष्य को।
अब शिष्य को बताया गया था, अब मैं आपको ये भी बता दूं कि एलिफेंट का क्या महत्व है। तो ऐसा कहा जाता है जो गौतम बुद्ध की मदर थी जिनका नाम था क्वीन माया, उनके सपने में एक एलिफेंट आया था और एलिफेंट ही उनके अंदर चले जाता है और जिससे गौतम बुद्ध का जन्म होता है। सो एलिफेंट ये दिखाता है कि व्हाइट एलिफेंट उनके वुंग में चले जाता है और वहां से फिर बाद में गौतम बुद्ध का जन्म होता है। ये उनका सपना, इसलिए एलिफेंट यहाँ बनाया गया। दूसरा है बुल। अगर हम गौतम बुद्ध के मंथ की बात करें, उनके जन्म के, उनका जो भी जन्म है वो, तो वो टॉरस आता है। उसके अकॉर्डिंग उनकी जोडियाक साइन जो है, राशि, वो आती है टॉरस, और टॉरस का जो सिंबल है वो है बुल, इसीलिए बुल को बनाया गया है। अगला है हॉर्स, क्योंकि गौतम बुद्ध के लाइफ में हॉर्स का बहुत महत्व था और हॉर्स का नाम कंठक था उनके, तो ये कंठक हॉर्स जो था इसके साथ ही वो बाहर भी निकले थे, तो ये इसीलिए वहाँ पे एक हॉर्स भी बनाया गया है। और बाद में लॉयन क्यों बनाया गया होगा, तो गौतम बुद्ध है ना, आप उनको आप लॉयन से कंपेयर कर सकते हैं। सो, इस तरह से ये चार चीज़ें यहाँ पे बनाई जाती है। तो लायन ये बताता है कि अटाइन अटेनमेंट ऑफ एनलाइटनमेंट, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लायन कि एनलाइटन हो चुके हैं आप। मैं आपको पता है कि जो गौतम बुद्ध थे उनको हासिल हो चुका था निर्वाणा, तो निर्वाणा हासिल होने के बाद उनको लायन का सिंबल दिया जाता है, इसलिए लायन वहाँ पे बनाया गया। ये चार चीज़ें यहाँ पे बनाई जाती हैं। अब ये बनाए जाने के बाद आपको ये बता दूं कि इसके बारे में और भी कुछ फैक्ट है जो हमें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपने नाम सुना होगा सत्यमेव जयते। सत्यमेव जयते का मीनिंग कोई बता सकता है? यस, सत्यमेव जयते, हाँ हाँ, ट्रुथ, यस है ना, यानी ट्रुथ अलोन प्रिवेल्स, यानी सच्चाई का ही सिर्फ मेव, एक मेव, ट्रुथ सत्य, सत्यमेव जयते, हमेशा जीत सत्य की ही होगी, सिर्फ सत्य की जीत होगी, ये भी इस पे लिखा है। सो, ये मोर फैक्ट्स अगर हमको देखना है तो नेशनल एम्बलेम ऑफ इंडिया पे कुछ वर्ड्स लिखे हैं जैसे कि सत्यमेव जयते। सत्यमेव जयते ये कहाँ से लिया है, तो मुंडक उपनिषद से लिया है। उपनिषद जो है उसमें ये लिखा हुआ है सत्यमेव जयते, यानी ट्रूथ, सत्यमेव यानी अलोन और ट्रायम्फ यानी जीतेगा यानी जयते। सो सत्यमेव जयते का ये मीनिंग है। तो ट्रुथ अलोन ट्रायम्फ्स, तो ये भी हमें कुछ चीज़ें यहाँ पे देखने मिलती है, इसलिए हम सत्यमेव जयते कहते हैं। उसके साथ साथ एबेकस जो है वहाँ पे देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखी हुई है ये चीज़ें, सत्यमेव जयते। देवनागरी स्क्रिप्ट आप जानते हैं कैसे होती है, इस तरह से होती है, है ना, सत्यमेव, ये है Devanagari script, Jayate, this like this. और जो कैपिटल है it is crown by wheel of law, that is Dhamma Chakra. यहाँ पे देखेंगे ऊपर आपको धम्म, ये कैपिटल है, कैपिटल के ऊपर यहाँ पे रखा गया है धम्म चक्र, uh, धर्म के चक्र, तो इसको अशोक चक्र भी कहा जाता है। और चार लायन है, फोर लायन ये दिखा रहे हैं कि गौतम बुद्ध अपने धम्म को हर डायरेक्शन में स्प्रेड कर रहे हैं। चारों दिशाओं में गौतम बुद्ध का ही सेरमन धम्म चलेगा, चारों दिशाओं में गौतम बुद्ध का ही बुद्धिज्म रहेगा। ये चीज़ें यहाँ पे बताई जाती हैं सारनाथ पिलर के द्वारा। तो I hope आपको सारनाथ पिलर के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन अभी मिल चुकी है और आप इसे अच्छे से याद रखेंगे। सो, ये है Pillars के बारे में इंफॉर्मेशन और मुझे ऐसा पता है कि आप अभी पिलर को इजीली ड्रॉ कर सकते हैं। आज ही आपको ड्रॉ करके देखना है, ठीक है। आपको इजीली इसको ड्रॉ कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया भी, और आपको ये ड्रॉ करके भी देखना है। ये होंगे अशोक के Pillars. Pillars के बाद अगले जब हम आएंगे स्तूप। अब आपको स्तूप को ड्रॉ करना सीखना है। स्तूप जो बनाए जाते हैं, आपने सबने स्तूप देखे ही होंगे। सो स्तूप किस तरह से होते हैं, क्या नहीं, ये चीज़ें आपको सीखना है। स्तूप इस तरह से आपको देखने जो मिलते हैं ना ये, सो ये स्तूप आप जैसे मैं यहाँ पे ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, मैं, मैं पेन और पेन से पेन और पेज पे ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ, इसलिए बहुत अच्छे से ड्रॉ नहीं कर पा रहा हूँ, बट फिर भी आप इसे अच्छे से ड्रॉ कर पाएंगे इसे समझने के बाद। तो चलिए स्तूप को समझने की कोशिश करते हैं। स्तूप जो है उसको समझने के पहले हम कुछ डिफरेंस देख लेते हैं अशोक पिलर में और एकेमेनियन पिलर में। अब आप सोच रहे होंगे कि एकेमेनियन पिलर क्या है। सो, सबसे पहले आपको ये बता दूं कि एकेमेनियन पिलर जो होते हैं वो ईरान में बनाए हुए ज़्यादातर Pillars थे। अब ऐसा कहा जाता है कि अशोक के जो पिलर थे वो ईरान के कुछ पिलर से मिलते जुलते लगते हैं विथ सम डिफरेंस। तो अशोक के पिलर और एकेमेनियन यानी ईरान में जो Pillars पाए गए उसमें डिफरेंस क्या है देख लेते हैं। तो अशोक का जो शाफ्ट, अशोक ने जो पिलर बनाया उस पर शाफ्ट मोनोलिथिक रहता था। मोनोलिथिक यानी पूरा शाफ्ट एक सिंगल स्टोन से बनाया जाता है, जबकि ईरान में जो पिलर पाए गए जिनको एकेमेनियन पिलर कहा जाता है उसमें वेरियस पीसेस को जोड़ जोड़ के बनाया है और हम कहेंगे वो सैंडस्टोन से बने हैं, है ना, यहाँ पे, और यहाँ पे भी सैंडस्टोन से ही बने, यहाँ पे चुनर सैंडस्टोन से बने। उसके अलावा दूसरा लोकेशन की बात करें तो अशोक अपने पिलर कहीं पे भी इरेक्ट करते थे, ऐसा नहीं है कि पैलेस के सामने या स्टेट बिल्डिंग्स के सामने ही करते थे, बट एकेमेनियन पिलर जो है वो स्टेट बिल्डिंग्स के सामने, फॉर एग्जांपल ये कोई पैलेस होगा इसके सामने Pillars लगाएंगे, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कुछ ऑफिस होगा इसके सामने पिलर लगाएंगे। अशोक का ऐसा नहीं था, अशोक कहीं भी उसे इरेक्ट करते थे, इंडिपेंडेंटली इरेक्टेड Pillars अशोक के देखने मिले। So this is the basic difference between Ashoka pillar and Achaemenian pillar जो कि इराक के आपको देखने मिल, ईरान के आपको देखने मिलते हैं। सो ये बेसिक डिफरेंस के साथ हम आगे बढ़ेंगे, that is स्तूप। अगर मैं स्तूप की बात करूँ तो इस तरह का स्तूप होता है जो आप सबने देखा होगा। अब स्तूप में किया क्या जाता है सबसे पहले आपको ये बता देता हूँ। स्तूप जो होते पिलर तो मैंने आपको बताया विक्ट्री हुई है ये दिखाने के लिए या फिर कुछ सेरमन डिलीवर करने के लिए Pillars बनाए जाते थे। वैसे ही जो स्तूप होते हैं वो बनाए जाते थे ताकि जो रेलिक्स होते हैं या फिर हम कहेंगे एशेस होते हैं, एशेस किसके, सो डेड जिनकी डेथ हो चुकी है उन लोगों के एशेस रखे जाते हैं और उसके ऊपर फिर बनाया जाता है स्तूप। जैसे अगर आप इस्लाम में भी देखो, देखोगे सो जितने भी से ये रहे हैं, जैसे हम कहेंगे कि जो भी ये पीर या फिर जो भी लोग रहे हैं उन सब के भी इसके ऊपर इस तरह से ही बनाया जाता है, उनके ये रख के उनके ब्यूरियल्स या फिर उनके रेलिक्स रख के, जो अवशेष है जो हम कहेंगे वो रख के उनको दफना के उसके ऊपर ये बनाया जाता है। तो वैसा ही शेप स्तूप में भी आपको देखने मिलता है। अब सबसे पहले मैं अगर स्तूप की बात करूँ तो स्तूप किस तरह से, तो आपको ये पता चल गया कि कुछ डेड जो लोग हैं उनके एशेस, जब उनको जला दिया गया है तो उनके एशेस रख दिए और उसके ऊपर स्तूप बना देते हैं। या फिर हम कहेंगे किसी को दफनाया गया तो उसके रेलिक्स लाते हैं, या फिर जलाया गया तो उनकी अस्थियाँ लाते हैं और उसको लगा के उसके ऊपर स्तूप बनाते हैं। तो स्तूप इस चीज़ के लिए बनता है, ये याद रखिएगा। ऐसे बहुत सारे स्तूप इंडिया में देखने मिलते हैं। जो लोग मध्य प्रदेश में रहते होंगे उन्होंने बहुत अच्छे से स्तूप देखा होगा, ये वाला जिसको कहा जाता है सांची का स्तूप, ये है सांची का स्तूप। अब सांची का स्तूप देखना है तो स्तूप्स वेर ब्यूरियल माउंट्स, ये आपको बताया मैंने, जो इंडिया में है वैदिक पीरियड से चले आ रहे हैं। स्तूप में रेलिक्स रखे जाते हैं और एशेस रखे जाते हैं डेड के। अब डेड यानी कौन, किसके, तो जो लोग हम कहेंगे मॉन्क होते हैं उनके, या जो भी गुरु लोग हैं उनके बुद्धिज्म के, तो मॉन्क लोगों के रखे जाएंगे। उसी तरह से गौतम बुद्ध के भी रखे हुए थे। तो मोस्ट फेमस स्तूप जो है वो सांची स्तूप है जो एमपी में है, और सबसे ओल्डेस्ट स्तूप जो है वो पिपरवा है जो यूपी में। ये दो स्तूप के नाम अच्छे से याद रखना। अब मैं एक एक चीज करके आपको बता देता हूँ। अशोक के वक्त आप जानते हैं कितने, आप जानते नहीं होंगे शायद कितने स्तूप बनाए गए, बट you can't imagine कि अशोक ने 84,000 स्तूप्स खड़े किए थे पूरे इंडिया में। इतने सारे स्तूप बनाए गए, छोटे मोटे छोटे मोटे करके टोटल 84,000 स्तूप बनाए गए थे अशोक के वक्त। अब ये बनाए गए, उसके अलावा वैदिक ट्रेडिशन में भी स्तूप आपको देखने मिलते हैं। सो गौतम बुद्ध की जो डेथ हो गई तो डेथ के बाद स्तूप और बनाए गए। अगर मैं गौतम बुद्ध के डेथ के बाद बताऊं तो गौतम बुद्ध के डेथ के बाद 9 स्तूप बनाए गए आफ्टर डेथ ऑफ बुद्ध। उसमें से 9 स्तूप में गौतम बुद्ध के कुछ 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 यानी छोटे थोड़े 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 रेलिक्स निकाल के, थोड़े थोड़े उनके अवशेष निकाल के उनके डेड बॉडी के वो एक एक स्तूप में रखे गए। जैसे राजगृह में रखे गए, वैशाली में रखे गए, कपिल वस्तु में रखे गए, अल्लकप्पा में रखे गए, रामग्राम में रखे गए, वेठपीड़ा में रखे गए, पावा, कुशीनगर और पीपलीवन, इतने जगह पे रखे गए हैं गौतम बुद्ध के स्तूप। बट आपको ये भी बता दूं कि ये जो पहले 8 आपने देखे, वहां पे गौतम बुद्ध के जो स्तूप थे उनके रेलिक्स रखे गए हैं। और अगर 9th वाला जो आप देख रहे हैं यहाँ पे 9th, यहाँ पे गौतम बुद्ध के जिस उस जिसमें जो पॉट रहता है ना, जिसमें अस्थियां रखते हैं आप, वो पॉट रख के उसके ऊपर स्तूप बनाया है। सो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे हमें देखने मिलती है। अब आपने ये देखा कि 8 में गौतम बुद्ध के रेलिक्स रखे गए और 9th में उनके पॉट रखे जाता है जिसमें वो अस्थियाँ थी। तो ये 9 जगह है जहाँ पे आपको ये देखने मिलेगा। आपको आज का टास्क, आप टास्क लिखने के लिए अपने साथ बुक्स कैरी करते रहिए, है ना। अभी भी आपको टास्क लिखना है। टास्क ये है कि ये जो 9 जगह है, ये 9 जगह को आपको लो, लोकेट करना है।
आपको लोकेट करना है, यानी इनके आज के प्रेजेंट डे लोकेशन लिखना है। प्रेजेंट डे लोकेशन अपने नोट्स में लिखना है। This is the first task for you. ऐसे आपके टास्क और आगे आने वाले हैं, तो ये पहला टास्क मैंने आपको बताया। अब फिर से पीछे आते हैं, पहले स्तूप है होता कैसे ये उसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। पर आपको एक गारंटी देता हूँ कि आप अभी ये चीज़ पढ़ने के बाद आप ये जो स्तूप है इसको आप लेबलिंग कर पाओगे। तो चलिए लेबलिंग करने की, यस टास्क ना आ, कल नहीं दिया था वो क्या? हाँ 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 हाँ, अच्छा अच्छा, चलेगा चले चलेगा चलेगा, मैं लास्ट पेज में मेंशन कर दूंगा, ठीक है, ओके ओके, है ना। तो ये है। तो अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि आप, मैं अभी आपको जब लेबलिंग करूँगा तो मैं आपको ये बता दूंगा कि ये आप खुद बता पाओगे कि कौन से पार्ट को क्या कहते हैं। तो चलिए एक एक चीज़ को जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम अगर यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ आपको ये जो दिख रहा है ये गेटवे है, ये एक गेट है। यहाँ पे आपको जो दिख रहा है ये बाउंड्री वॉल है। यहाँ पे आपको जो दिख रहा है ये कुछ पैसेज वे जिससे आप चल सकते हैं। ये जो आप आगे ऊपर देख रहे हैं इसे हर्मिका कहा जाता है। बीच से जो लाइन निकलेगी इसे यष्टि कहा जाएगा और ये जो है इसे छत्र कहते हैं। तो एक बार देखते हैं इसको इसमें आके, तो इस तरह से ये स्तूप बनता है। ये है गेटवे जिसको हम कहते हैं तोरण। याद रखिएगा गेटवे को तोरण कहा जाता है। तोरण जो है ये वेस्ट पे भी होगा, साउथ में भी होगा, ईस्ट में भी होगा और पीछे साइड भी होगा। तोरण आप किसी भी स्तूप के चारों साइड देख सकते हैं। तोरण को हम कह सकते हैं that is, जैसे मैंने आपको बताया गेटवे। दूसरी बात, यहाँ पे आपको जो दिख रहा है ये, ये है पैसेजवे। पैसेजवे यानी यहाँ से आप प्रदक्षिणा कर सकते हैं, प्रदक्षिणा पथ कह सकते हैं या फिर कहते हैं ना परिक्रमा आप कर रहे हो, इसको आप राउंड राउंड घूमते हो जैसे भगवान के, तो ये होता है यहाँ से घूमने के लिए गोल। सो ये होता है एम्बुलेटरी पैसेज पे। ऊपर जाने के लिए यहाँ पे कुछ स्टेयर्स बनाए जाते हैं, ये होता है डबल स्टेयरवे, दो स्टेयर्स होते हैं और यहाँ पे एम्बुलेटरी पैसेज वे होता है। ये जितना आपको दिख रहा है ये स्तूप का डोम है। डोम के साथ ये ऊपर का जो पोर्शन स्तूप में देखने मिलता है इसे हर्मिका कहा जाता है। उसके बाद ये बीच की जो लाइन है इसे यष्टि कहा जाता है और ऊपर जो एक दो तीन बने दिख रहे हैं इसे छत्र कहा जाता है। इस तरह से बनता है। और ये जो फेंस होती है, ये जो बाउंड्री होती है, ये स्टोन की होती है, इसे स्टोन का फेंस कहा जाएगा। अब ये होता है, हम कहेंगे एक तरह से स्तूप। अब देख लीजिए अच्छे से, हाँ फिर से मैं एक बार बता देता हूँ। और ये जो बना ये पिलर है, किसी किसी स्तूप के सामने पिलर भी बनाए जाते हैं, हर स्तूप के सामने नहीं।
अब ये जो है गेटवे, इसे तोरण कहा जाएगा। उसके अलावा ये जो है इसे एम्बुलेटरी पैसेज वे कहा जाएगा। वॉकवे होता है, यहाँ से आप चल सकते हैं। उसके अलावा ये जो गेटवे तोरण है ये चारों साइड देखने मिलते हैं। ये जो बीच का पार्ट है इसे डोम कहा जाता है। ये जो पार्ट है ऊपर उसके डोम के ऊपर इसे हर्मिका कहा जाता है। हर्मिका के बीच में यहाँ जो आपको देखने मिलता है इसे यष्टि कहते हैं। उसके ऊपर जो आपको तीन देखने मिलते हैं इसे छत्र कहते हैं। अब देखिए, अब इस वाले स्तूप में आके आप इसे आराम से लेबलिंग कर सकते हैं। सो यहाँ पे अब आप लोग बोलेंगे, ठीक है, आपको बोलना है, आप बोलेंगे तो आपको याद होगा, है ना। मैं ही बोलूंगा तो मुझे ही याद रहेगा, आपको भी बोलना है। तो ये अब मैं एक एक चीज बोलता हूँ। ये जो फर्स्ट है इसको हम क्या कहते हैं, बोलेंगे तोरण, वेरी गुड। उसके बाद सभी को बोलना है, जो जो जिसको जिसको बोलना पॉसिबल है। ये जो आपको दिख रहा है इसे क्या कहेंगे? यस, या फिर प्रदक्षिणापथ, या फिर हम इसे पैसेज वे कहेंगे, ambulatory passage way, very good. ये जो बीच में है बहुत बड़ा ये डोम, वेरी गुड। डोम के ऊपर यहाँ हर्मिक, हर्मिका, हर्मिका के, के बाद यहाँ बीच का जो ये पार्ट है ये यष्टि, वेरी गुड। यष्टि के बाद एक दो तीन जो बने हैं ये छत्र, वेरी गुड। तो आप इसे इजीली अभी बना सकते हो। और ये तोरण जो है ये चारों साइड होगा, ये भी आपको पता है। उसके अलावा यहाँ स्टेयरवे, स्टेयरवे भी देखने मिलते हैं। अब इस फिगर में आपको क्लियरली नहीं दिख रहे, सांची के स्तूप में उतना नहीं रहेगा, बट आपको काफ़ी सारे स्तूप में स्टेयरवेज भी देखने मिलते हैं। तो इस तरह से आपको लेबलिंग करना है। कल जाके अगर आपको आया क्वेश्चन तो डायरेक्ट डायरेक्ट स्तूप बना लिया, ऊपर आपने यहाँ पे लिख दिया, इसको हर्मिका लिख दिया, बीच में एक यष्टि निकाल लिया, एक दो तीन बना लिए, इस तरह से आपने, है ना। उसके अलावा आपने यहाँ पे एक पैसेजवे बना लिया, एम्बुलेटरी पैसेजवे, ठीक है। आप इजीली उसको बना सकते हैं जैसे भी है। उसको बहुत अच्छे से नहीं बनाया तो भी चलता है, रफ रफ इसमें बनाना है। उसके अलावा आपने यहाँ पे एक ऐसा तोरण टाइप का खड़ा कर दिया। तोरण खड़ा करने के बाद आपने यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे आपने बाद में फेंस दिखा दी, जो भी जैसे भी आप बनाना चाहो, बस आपकी लेबलिंग ठीक से होनी चाहिए। लेबलिंग अच्छी है बस कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगा। तो ऐसा आप स्तूप का स्ट्रक्चर जानते हैं और स्तूप क्यों बनाए जाते हैं ये भी आपको पता चल जाता है। इस तरह से हमारे तीन चीज़ें, पैलेस हमने देखे, Pillars हमने देखे, स्तूप हमने देखे। स्तूप के अलावा एक और इंफॉर्मेशन आपको स्तूप के बारे में फैक्ट बता देता हूँ, that is Ayak pillar. Ayak pillar जो है वो one of the five pillars जो है वो बुद्धिस्ट स्तूप के आजू बाजू बनाए जाते हैं, वो होते हैं। अब मैंने यहाँ पे बनाया, कभी कभी Pillars बनाए जाते हैं, तो ये जो पिलर होंगे इसे अयाक पिलर, अयाक पिलर कहा जाता है, ये याद रखिएगा, बस इतना ही। अयाक पिलर यानी वो जो Pillars बनाए जाते हैं कहाँ पे, स्तूप के सराउंडिंग में उसको बनाया जाता है। अब स्तूप को सरा, स्तूप को जो स्तूप के अराउंड जो Pillars बनाएंगे उसको अयाक पिलर कहेंगे। और ये सबसे ज़्यादा आपको देखने मिलेगा जो अमरावती, आंध्र प्रदेश अमरावती में जो बुद्धिस्ट स्तूप है वहाँ पे आपको ये Pillars देखने मिलते हैं। तो पांच Pillars होते हैं, उसमें से ये अयाक पिलर होते हैं। तो आपको ये चीज़ें पता चल गई है अब तक की स्तूप के बारे में और Pillars के बारे में। तो Court Art हमने पढ़ा जिसमें हमने Court Art हमने पढ़ा जिसमें हमने Palaces देखे, पिलर देखे, वाराणसी का पिलर के बारे में इंफॉर्मेशन ली, सारनाथ के, अशोक पिलर और एकेमेनियन पिलर में के डिफरेंस देखे, उसके बाद हमने स्तूप देखे। अब हमको आगे आना है वो रहेगा Popular Art. Popular Art में सबसे पहले अगर हम आएंगे तो वो होंगी Caves. Caves तो पहले आपको पता है स्टोन एज के टाइम पे इंसान Caves में रहता था। स्टोन एज के बाद फिर हमने यहाँ पे घर बनाना शुरू किया। आपने जैसे कि आप देख रहे हैं कि हड़प्पा और ये सब जगह पे आपको बर्न ब्रिक का यूज़ करके घर बनाने देखने मिले। बाद में अगर यहाँ देखा गया तो मौर्यन पीरियड में भी कुछ Caves देखने मिली। तो Caves अगर बात करें तो ये रॉक कट Caves है। रॉक कट Caves कैसी होती है? फॉर एग्जांपल ये बहुत बड़ा रॉक है पहाड़ के किनारे, इसको ही कट करके केव बनाई जाती है अंदर, इसको कहा जाता है रॉक कट केव। ये मीनिंग याद रखना है। उसके अलावा इसको यूज्ड एज विहार। अब विहार तीन चीज, दो चीजें बता देता हूँ। एक होते हैं विहार, दूसरे हम कहेंगे, देखिए अब इसमें भी कुछ चीजें जैसे स्तूप ये क्यों बनाए जाते हैं, हम कहेंगे विहार क्यों बनाए जाते हैं, और हम कहेंगे चैत्य क्यों बनाए जाते हैं। अब जैसे स्तूप थे आपके, वो जो लोग हैं उनके रेलिक्स रखे जा रहे हैं, वैसे चैत्य और विहार है। चैत्य में प्रेयर्स की जाती थी, प्रेयर हॉल थे इनके चैत्य, और विहार यानी जहां ये लोग रहते थे, जिसको कहेंगे हम ड्वेलिंग प्लेस थी इनकी। तो जो मॉन्क थे उनको रहने के लिए विहार बनाए जाते थे और वो Caves में थे। Caves को जो है उसको रॉक कट करके उनकी Caves बनाई जाती थी और उस Caves में जाके मॉन्क रहते थे। इनकी अगर Caves की बात करें तो इनके Caves में हाईली पॉलिश्ड फिनिश देखने मिलती है आपको। Caves आगे और बहुत सारी पढ़ना है, जिसमें आप अजंता Caves, एलोरा Caves, इनको भी पढ़ने वाले। इनके जो गेटवेज है वो डेकोरेटेड है, देखिए कितना डेकोरेशन किया हुआ है, नॉर्मल केव नहीं लग रही है, बहुत अच्छे से डेकोरेटेड केव है। और एग्जाम्पल इसका है, मेन एग्जाम्पल वो है बराबर Caves और नागार्जुनी Caves, जो कि बिहार में आपको देखने मिलती है। अब ये बनाई गई थी किसके वक्त, तो अशोक, मौर्यन टाइम था। अशोक और उनका ग्रैंडसन जो था जिनका नाम था दशरथ, अशोक और उनके ग्रैंडसन दशरथ के वक्त बनाई गई थी ये केव, जिसको कहा जाता है बराबर और नागार्जुनी Caves बिहार की। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे पता चलती है Caves के बारे में। अब Caves बनाने की शुरुआत हो चुकी थी तो Caves बनाई जा रही थी। अब Caves जो है वो बुद्धिस्ट Caves बनाएंगे यहाँ पे मौर्यंस के वक्त, या फिर अशोक बुद्धिस्ट केव बनाएंगे, क्योंकि अशोक जो थे वो बुद्धिज्म को फॉलो करते थे। ऐसे ही कुछ Caves में कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं यूपीएससी में या बाकी एग्जाम्स में, वो है नासिक Caves में। नासिक करके जगह है जो कि महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में जो नासिक करके जो जगह है वहाँ पे A group of 24 Buddhist caves आपको देखने मिलती है जिसको पांडव लेनी कहा जाता है। लेनी मीन्स Caves, और यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये होती है पांडव लेनी। मराठी में Caves को लेनी कहते हैं, इसलिए इसको पांडव लेनी कहा गया। उनको कब बनाया गया था? तो उनको फर्स्ट सेंचुरी से थर्ड सेंचुरी एडी के बीच में बनाया गया था नासिक लेनी को। यहाँ पे थोड़ा फैक्ट है ये, जैसे अभी हमने कुछ कंसेप्ट्स देख के आए वो अभी, बट ये अभी फैक्ट है और ये हिनायन पीरियड का है। बुद्धिज्म में दो तरह के हम कहेंगे सेक्ट होते हैं, जिन लोगों ने बुद्धिज्म पढ़ा है उनको पता है। तो बुद्धिज्म के लेक्चर्स मैंने वैसे अपलोड कर दिए हैं आपके जो एंशिएंट, हाँ यस, महायाना और हीनायाना, सो ये दो यान है। तो मैंने आपके पूरे लेक्चर्स अटेंड कर, ये, क्या कहते हैं, अपलोड कर दिए हैं एंशिएंट के। तो महायाना और हीनायाना जो है, ये महायाना जो है और हीनायाना जो है, एक होता है लेसर व्हीकल और एक होता है हम कहेंगे बड़ा व्हीकल। तो एक बड़ा व्हीकल है, एक छोटा व्हीकल है, ऐसे दो व्हीकल है, बट ये दो सेक्ट है बुद्धिज्म के। अब ये दो सेक्ट में आप जानते हैं कि जो महायान बुद्धिज्म है ये गौतम बुद्ध को भगवान कहते हैं और हिनायन वाले जो है ये उनके टीचिंग्स को मानते हैं। तो हिनायन पहला वाला है, तो हिनायन पीरियड जो है ये हम कहेंगे इनके वक्त बनाए गए थे, जो बहुत पहले। बाद में धीरे धीरे महायान सेक्ट आने लगा, तो बाद में महायान सेक्ट के भी यहाँ चीज़ें देखने मिली। तो गौतम बुद्ध को बाद में हम कहेंगे कि गौतम बुद्ध का प्रेजेंस देखने मिला, क्योंकि महायान जो थे इन्होंने गौतम बुद्ध को हम कहेंगे भगवान माना था, तो ये आइडल्स बनाएंगे और उसकी पूजा भी करेंगे महायान वाले। हिनायन जो है वो ज़्यादातर टीचिंग्स बताने की कोशिश करेंगे Caves में, गौतम बुद्ध के Sculpture बना के बनाए भी तो उसके अकॉर्डिंग टीचिंग्स बताएंगे। तो ये दो चीज़ें यहाँ पे चल रही थी। सो ये होने के साथ साथ हम कहेंगे यहाँ पे वाटर मैनेजमेंट बहुत अच्छा कहा गया है, यानी हम कहेंगे कि यहाँ वाटर टैंक्स भी बनाए गए हैं सॉलिड रॉक्स में। ये बहुत ही एक अलग सी चीज़ है नासिक Caves की। तो नासिक Caves जो है ये बुद्धिस्ट Caves है और ये महाराष्ट्र में लोकेटेड है, और महाराष्ट्र में लोकेटेड होने के साथ साथ इन्हें पांडव लेनी कहा जाता है। और ये रिलेटेड टू बुद्धिज्म में दो सेक्ट की है, पहली है हिनायन की भी और महायान की भी, दोनों सेक्ट की कार्विंग आपको मिल सकती है इसमें देखने। देखिए ये पूरा पत्थर है, पत्थर को तोड़ तोड़ के रॉक कट केव बनाई गई है, तोड़ तोड़ के पत्थर को इस तरह से शेप्स दे दे के ये पूरा यहाँ स्ट्रक्चर खड़ा किया है। ये बहुत ही बेहतरीन स्ट्रक्चर हमें देखने मिलता है। ये है हिनायन, एक नासिक Caves. नासिक Caves के बाद Caves के लिए इतना ही, इसमें Caves में बहुत ज़्यादा नहीं है। Caves के आगे हमें जो अजंता Caves और एलोरा Caves पढ़नी है वो इनके वक्त की नहीं है, इनके बाद की है। सो इनके बाद की कुछ Caves और पढ़ेंगे, फिलहाल Caves में इतना ही। अब बुद्धि, अब यहाँ पे बुद्धिज्म से रिलेटेड Caves इन्होंने बनाई, उसके बाद इनका Sculpture देख लेते हैं। अब यहाँ पे अगर आप आते हो इनके Court Art में तो हमने Caves देखी, Sculpture और Pottery थी, दो चीज़ें और देखनी है। Sculpture की अगर बात की जाए तो मूर्तियाँ इनके वक्त की कैसी थी। मूर्तियाँ जो है वो प्राइमरीली इसीलिए बनाई जाती थी ताकि स्तूप को डेकोरेट कर सके।
अब स्तूप के आसपास ये जो मूर्ति बनी ये स्तूप के ही आसपास बनी हुई कोई मूर्ति है, और ये जो मूर्ति बनाते थे वो यक्ष और यक्षिणी की मूर्तियां बनाया करते थे। अब यक्ष और यक्षिणी ये कुछ हम कह सकते हैं कि एक तरह से भगवान जैसे इनको कहा जाता है उस तरह से, और जैनिज्म में भी इनको माना जाता है। तो ऑब्जेक्ट ऑफ वर्शिप भी बन गए कभी-कभी ये जो Sculpture थे ये, यानी कभी-कभी मूर्तियों की पूजा भी की जाती थी जैनिज्म में, बुद्धिज्म और हिंदुइज्म में, तीनों रिलीजन में फिर मूर्तियां बना के उनकी पूजा भी करते थे। सो इस तरह से इन्होंने Sculpture बनाए, बट ये क्यों मेनली बनाते थे? ताकि डेकोरेट कर सके। कोई भी चीज़ को डेकोरेट करने के लिए मूर्तियां बनाते थे। और अर्लीस्ट मेंशन जो यक्षी का है वो शीलपद्दीकरम जो है तमिल टेक्स्ट, उसमें आपको देखने मिलता है। तो ये सब आप पढ़ते हैं शीलपद्दीकरम और ये सब संगम लिटरेचर में, तो उस टेक्स्ट में आपको देखने मिलता है यक्षी का मेंशन। और शलभान जी का जो है वो उसमें ये है कि यक्षी जो है वो एक ट्री पकड़ के है सांची स्तूप पे बना है, इसको शलभान जी का कहते हैं। ये वाला, ये जो आपको दिख रहा है ना, जस्ट मिनट, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये एक ट्री को होल्ड करके, ये है यक्ष। ये जो यक्षी है ये यक्षी एक ट्री को पकड़ के है, और ये जो हमने पिक्चर ली है ये है सांची स्तूप की। सांची स्तूप आपने यहाँ पे देखा है, ये होता है सांची स्तूप। तो यहाँ पे आपको Sculpture देख रहे हैं, यहाँ एकदम क्लियर नहीं दिखेंगे, बट आपको ये बता दूं कि देखिए यहाँ Sculpture, यहाँ Sculpture है, यहाँ Sculpture है। ये Sculpture डेकोरेशन के लिए, और इसमें यक्षी जो है उनको बनाया गया वो एक ट्री को पकड़ के, और इनको शलभान जी का कहा जाता है। ये थोड़ा सा याद रखिएगा। ये हो गए इनके Sculpture. इनके Sculpture के बारे में ज़्यादा नहीं, और Pottery के बारे में भी ज़्यादा नहीं। Pottery के बारे में इतना याद रखना है कि इनकी जो Pottery थी वो ब्लैक कलर की रहा करती थी। अगर मैं आपको क्वेश्चन करूँ कि हड़प्पा वालों की Pottery को कौन सी Pottery कहा जाता है? Very good, red and black ware ये कहा जाता है। वैसे इनके Pottery को कहा जाता है northern black polished ware, N B P W, northern black polished ware, ये Pottery इनकी थी। तो ब्लैक पॉलिश लगाया जाता था Pottery पर। आज भी आपको इस तरह की Pottery देखने मिलती है। ये Pottery जो है ये बहुत ही, हम कहेंगे कि बहुत ऊपर तक की पहुंची, हाईएस्ट लेवल ऑफ Pottery है ये, क्योंकि आज भी ऐसी Pottery यूज होती है। अगर आप लाओगे जो मड से बनी हुई या फिर क्ले से बनी हुई Pottery, तो वो ब्लैक ही इसी तरह की आपको ज़्यादातर देखने मिलती है। तो ये हाईएस्ट लेवल है Pottery का, जो कि देखने मिला था मौर्यंस के वक्त, हाईएस्ट लेवल ऑफ Pottery. अब ये चीज़ें आपको यहाँ पे पता चल चुकी है। ये पता होने के बाद आपको ये बता दूं कि देखिए यहाँ पे हमने जो जो पढ़ा इसमें एक बार हम फिर से आ जाते हैं यहाँ। तो हमने यहाँ पे देखे Palaces, Palaces जो बनते थे वो वुड से ज़्यादातर बनाए गए थे। Pillars हमने देखे, Pillars का हमने स्ट्रक्चर अच्छे से स्टडी किया है। स्ट्रक्चर्स में हमने Pillars के स्ट्रक्चर्स में ये भी देखा कि एक और पिलर है जो कि सारनाथ पिलर, उसे भी हमने स्टडी किया। स्तूप जो होता है उसको हमने उसका भी स्ट्रक्चर स्टडी किया। उसके साथ साथ अब यहाँ पे कुछ नाम Pillars में हमने देखे थे, स्ट्रक्चर में शाफ्ट हमने देखा था, कैपिटल हमने देखा था, एबेकस हमने देखा था, एनिमल, ये चार चीज़ें। स्तूप में अगर हम बात करें तो हमने देखे थे तोरण, हमने देखा था डोम, हमने देखा था एम्बुलेटरी पैसेजवे, हमने उसके साथ साथ देखे थे स्टेयर्स, हमने डोम के ऊपर डोम के ऊपर जो देखा था वो था हर्मिका, हर्मिका के ऊपर यष्टि, यष्टि से जुड़े हुए छत्र। अब ये सब चीज़ें आपने यहाँ पे पढ़ी है स्तूप में, इस तरह से रिवाइज करते रहना है। फिर हम Popular Art में, Popular Art में हमने Caves देखी जो कि रॉक कट Caves थी। रॉक कट होने के साथ साथ पॉलिश्ड थी और उनके जो गेटवेज थे वो डेकोरेटेड गेटवेज थे। ये तीन चीज़ें हमने मेनली यहाँ पे देखी। और यहाँ पे Caves जो है जनरली वो बुद्धिस्ट Caves बनाई गई थी, ये भी हमने पढ़ा। उसके बाद हम आते हैं Sculpture में। Sculpture में जब हमने देखा तो ये मेनली Sculpture जो बनाते थे वो स्तूप को डेकोरेट करने के लिए बनाते थे और कभी-कभी वो वर्शिप के लिए भी उसे यूज करते थे, तीनों रिलीजन में, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म और हिंदुइज्म में, इस तरह से। और मेनली यहाँ पे सबसे फेमस जो हमें स्तूप देखने मिलता है वो है यक्षी का, सॉरी Sculpture देखने मिलता है वो है यक्षी का। इनके वक्त जो हमने Pottery देखा वो था northern black polished ware, N B P W। ये है आपके Mauryan art. So Mauryan art सब लोगों को क्लियर है, किसी को कोई डाउट नहीं है, एक बार बता दीजिएगा और आगे बढ़ जाते हैं।